नमस्कार, मैं हूं प्रवीण गौतम। दोस्तों, पीएम मोदी रोजाना चुनावी रैलियों में जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह धर्म के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, जिस भाषा में विपक्षी दलों को टारगेट कर रहे हैं, वो सवाल उठाता है कि क्या पीएम मोदी ने मान लिया है कि मैं चाहे जो मर्जी बोल जाऊं, चुनाव आयोग मुझ पर एक्शन नहीं ले सकता। कल कांग्रेस नेताओं ने चुनाव आयोग के अधिकारियों से मुलाकात की थी। पीएम मोदी के राजनीतिक रैलियों में धर्म का इस्तेमाल करने, धर्म के आधार पर विपक्षी दलों को नीचा दिखाने, Muslim League से कांग्रेस के manifesto की तुलना करने और राम मंदिर के नाम पर विपक्षी दलों को नीचा दिखाने जैसे मुद्दों को लेकर चुनाव आयोग को शिकायत की थी। लेकिन पीएम मोदी पर उस शिकायत का कोई असर होता दिखाई नहीं दे रहा। आज पीलीभीत में अपने पुराने बयानों से पीएम मोदी दो कदम आगे निकल गए। और किस तरह के बयान दिए पीएम मोदी ने, जरा बयान आपको सुनाते हैं और उसका विश्लेषण भी करते हैं। पहले रोजाना जो दोहराते हैं वो बयान आप सुनिए कि पीएम मोदी ने इसको कितना बड़ा मुद्दा बना दिया है।
कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र बनाया है वो कांग्रेस का नहीं, ऐसा लगता है Muslim League का घोषणा पत्र दिखता है।
तो पीएम मोदी रोजाना अपनी चुनावी रैलियों में कांग्रेस के manifesto की तुलना Muslim League से करते हैं, लेकिन कायदे से प्रधानमंत्री को आगे समझाना चाहिए कि कांग्रेस के manifesto में ऐसा क्या-क्या है जिसकी Muslim League से समानता है, थोड़ा विस्तार से बताना चाहिए। लेकिन दोस्तों, राजनीति किस तरह की हो रही है, पीएम मोदी रैलियों में ऐसा भाषण देते हैं, एंकर टीवी पर डिबेट करते हैं, इसे राष्ट्रीय मुद्दा बना दिया जाता है कि देखिए कांग्रेस का manifesto Muslim League की सोच की तरह दिखाई देता है। इस पर कोई बात नहीं करता, प्रधानमंत्री भी नहीं बताते कि उस manifesto में आखिरकार ऐसा क्या है। और इस तरह की बेफिजूल की राजनीति को लेकर वरिष्ठ पत्रकार Rajdeep Sardesai क्या कहते हैं, जिन्होंने पूरा manifesto पढ़ा है कांग्रेस का। Rajdeep Sardesai ने कहा कि मैंने कांग्रेस का पूरा घोषणा पत्र पढ़ा है, हिंदू मुस्लिम विभाजनकारी राजनीति का कोई संदर्भ नहीं मिला। इसके बजाय घोषणा पत्र सभी समुदायों की व्यक्तिगत स्वतंत्रता और अधिकारों की रक्षा करने की बात करता है, तो घोषणा पत्र पर Muslim League की छाप कैसे है? आगे Rajdeep Sardesai कहते हैं कि असल बहस तो इस बात पर होनी चाहिए कि जाति जनगणना के आधार पर कोटा 50% से ऊपर कैसे जा सकता है और आर्थिक सर्वे पर बात होनी चाहिए। मुझे भरोसा नहीं है कि जो लोग कांग्रेस के manifesto को लेकर पूरी ताकत से शोर मचा रहे हैं, उन्होंने ये पढ़ा भी है या नहीं। मुझे खुशी होगी अगर कोई मुझे करेक्ट करने का काम करे और ये बता सके कि कांग्रेस के manifesto और Muslim League में क्या समानता है। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो अच्छा होगा कि बेहतर भारत बनाने के लिए असली मुद्दों जैसे कि शिक्षा की गुणवत्ता, स्वास्थ्य सेवाओं में सुधार और नौकरियां देने जैसे मुद्दों को प्रमोट किया जाए। तो ये Rajdeep Sardesai कटाक्ष करते हैं कि सब लोग बात कर रहे हैं, मीडिया से लेकर देश के प्रधानमंत्री, कि कांग्रेस के manifesto में Muslim League की छाप दिखाई देती है, जबकि manifesto में ऐसा कुछ भी नहीं है। बिंदु कोई नहीं बता रहा, सिर्फ शोर मचाया जा रहा है, क्योंकि ये मान लिया गया है कि हमारे समर्थक मूर्ख हैं, भारत के मतदाता मूर्ख हैं, इस बात को मान लेंगे। अगर प्रधानमंत्री बोल रहे हैं, अगर टीवी एंकर डिबेट कर रहे हैं, तो एक पार्टी को आसानी से बदनाम किया जा सकता है।
अगर खूब शोर मचाया जाएगा तो इसे सच मान लिया जाएगा। दोस्तों, Muslim League वाली राजनीति के अलावा आज प्रधानमंत्री ने पीलीभीत की जनता को, क्योंकि पीलीभीत में सिख समुदाय के मतदाता भी भारी संख्या में है, तो उन्हें उन्नीस सौ चौरासी के दंगे याद दिला दिए। और क्या कहते हैं पीएम मोदी, जरा सुनिए।
साथियों, यहाँ इस सभा में बड़ी संख्या में हमारे ये शरणार्थी भाई बहन भी है, हमारे सिख भाई बहन भी है। समाजवादी पार्टी आज जिस कांग्रेस के साथ खड़ी है, उस कांग्रेस ने चौरासी में हमारे सिख भाई बहनों के साथ क्या किया था वो कोई भूल नहीं सकता। ये भाजपा है जो सिखों के साथ पूरी शक्ति से खड़ी है, उनकी भावनाओं को समझते हुए काम करती है।
तो पीएम मोदी सिख समुदाय के लोगों को, पीलीभीत की जनता को उन्नीस सौ चौरासी में पहुंचा देते हैं, लेकिन टाइम मशीन से इतना पीछे जाने की जरूरत नहीं है मोदी जी। 2024 में आपकी राज्य सरकार की पुलिस ने पंजाब के किसानों के साथ कैसा व्यवहार किया, किस तरह पुलिस ने निर्ममता से पंजाब के किसानों को रोकने का काम किया जो दिल्ली आना चाहते थे, पूरी दुनिया ने देखा है। किसान आंदोलन के दौरान IT cell ने किस तरह किसानों को बदनाम करने का काम किया, यह भी पूरी दुनिया ने देखा है। तो पीएम मोदी उन्नीस सौ चौरासी में क्यों पहुंच जाते हैं? इसके अलावा लखीमपुर खीरी में थार कांड तो सबको याद होगा ना। आपके सांसद, आपके मंत्री के बेटे पर आरोप है, उसके बावजूद आपने दोबारा टिकट देने का काम कर दिया। तो क्या ये आप किसानों का सम्मान करते हैं? और फिर किस मुंह से आप सिख समुदाय को उन्नीस सौ चौरासी की याद दिलाते हैं? इसके अलावा पीएम मोदी को इस बात का भी जिक्र करना चाहिए था कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस देने के बाद varun gandhi का टिकट क्यों काट दिया। जो varun gandhi पहले हिंदू मुस्लिम वाली बात करते थे, कई विवादास्पद बयान उनके पूर्व में आए थे, वो विकास की राजनीति करने लगे, रोजगार की बात करने लगे, असल मुद्दों पर बात करने लगे, महंगाई को लेकर आवाज उठाने लगे, तो उनका टिकट काट दिया गया। यह बीजेपी का अंदरूनी लोकतंत्र है। varun gandhi का किस आधार पर टिकट काटा गया? जहां तक काम की बात है तो varun gandhi का रिपोर्ट कार्ड कैसा है? varun gandhi के बारे में यह पत्रिका का आर्टिकल है जिसमें लिखा गया है कि वो देश के इकलौते सांसद है जिन्होंने अपना वेतन देश हित में दान कर दिया। वो देश के इकलौते सांसद है जिन्होंने अपने खुद के पैसे से गरीबों का आशियाना बनवाया है। वो इकलौते सांसद है जिन्होंने जिले में बाल चिकित्सालय बनवाने के लिए पांच करोड़ रुपए से ज्यादा दिया है। वो इकलौते सांसद है जिन्होंने एक हजार अधिवक्ताओं के बैठने के लिए और सारी सुविधाओं से लैस सभा कक्ष बनवाने के लिए बजट जारी किया। वो अकेले सांसद है जिन्होंने जिला अस्पताल में न्यू इमरजेंसी बनवाया है, जिसके लिए उन्होंने एक करोड़ से अधिक रुपए खर्च किए। अपने संसदीय क्षेत्र में सड़क, इंटरलॉकिंग और सोलर लाइट भी जरूरतमंदों को उपलब्ध कराया। पीने के पानी की समस्या को दूर करने के लिए इंडिया मार्का हैंडपंपों को भी क्षेत्र में लगवाया है।
तो काम बड़े लंबे चौड़े हैं वरुण गांधी के। एमपी लैड का जो पैसा मिलता है, सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाले सांसदों में से एक है वरुण गांधी। तकरीबन पूरा पैसा खर्च कर देते थे वरुण गांधी, यहां तक कि अपनी जेब से भी पैसा लगाया है। तो इस तरह का रिपोर्ट कार्ड अगर वरुण गांधी का है तो काम के आधार पर तो उनका टिकट नहीं काटा गया। तो वरुण गांधी का टिकट क्यों काटा? पीएम मोदी ने चुनावी रैली में इन बातों को रखना चाहिए था कि जितिन प्रसाद में ऐसा खास क्या है जो कांग्रेस से आए हैं और वरुण गांधी को किस आधार पर इस बार टिकट नहीं दिया गया। इन सब बातों को रखना चाहिए, काम के मुद्दे रखने चाहिए। दोस्तों, पीएम मोदी दावा करते हैं कि वो 24 इंटू सेवन चौबीस घंटे दो में देश को विकसित बनाने के लिए राजनीति करते हैं, उनकी जिंदगी जीते हैं। लेकिन क्या इस आधार पर देश विकसित बनेगा जहां मतदाता के मन में आप विपक्षी दलों के लिए नफरत पैदा कर रहे हैं? सब पार्टियां अपने चुनाव में मतलब के मुद्दे उठाती हैं, सब एक दूसरे को कोसने का काम करती हैं, लेकिन धर्म के आधार पर आप किसी पार्टी के बारे में ऐसा नहीं बोल सकते कि फला पार्टी धर्म के खिलाफ है, फला पार्टी राम मंदिर के खिलाफ है। इस तरह की राजनीति, इस तरह के भाषण चुनाव आचार संहिता का भी उल्लंघन है और ये घटिया राजनीति मानी जाएगी। ये प्रधानमंत्री पद की गरिमा को शोभा नहीं देता। आपको 10 साल के रिपोर्ट कार्ड के आधार पर वोट मांगने चाहिए, लेकिन देश के प्रधानमंत्री रोजाना रैलियों में धर्म के नाम पर झूठ बोलते हैं। धर्म को मानने वाले, सभी धर्म को मानने वाले सभी पार्टियों में हैं, सभी विपक्षी दलों में भी भगवान में आस्था रखने वाले लोग हैं, राम राम करने वाले लोग हैं। सुबह उठ के हम सब भी सबको राम राम बोलते हैं, कोई बड़ा आए कोई बुजुर्ग आए, राम राम कहकर संबोधित करते हैं, आज भी करते हैं, बचपन से करते आए हैं। तो विपक्षी विचारधारा के लोगों को भगवान राम के खिलाफ बताना, राम मंदिर के खिलाफ बताना, इस तरह की राजनीति प्रधानमंत्री को शोभा नहीं देती। लेकिन चुनाव आयोग भी इस तरह के बयानों पर लगता है कि सोया हुआ है। क्या चुनाव आयोग को प्रधानमंत्री के ऐसे बयानों पर संज्ञान नहीं लेना चाहिए? दोस्तों, पीएम मोदी जानबूझकर Muslim League जैसे बयान इसलिए देते हैं, उन्हें पता है कि मैं ये बयान दूंगा, मीडिया में इस पर डिबेट होगी, देश में एक छवि बन जाएगी कांग्रेस की और विपक्षी दलों की कि ये एक धर्म के खिलाफ हैं, इनकी तुष्टीकरण की राजनीति ही सबसे बड़ा हथियार है। इस तरह की छवि बनाने की कोशिश की जाती है और उसी के तहत ऐसे बयान दिए जाते हैं। लेकिन मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के नाम पर अगर आप राजनीति करते हैं तो लोकसभा चुनाव के प्रचार में थोड़ी मर्यादा तो रखिए मोदी जी। आप पीएम मोदी के ऐसे भाषणों को लेकर क्या सोचते हैं जहां विपक्षी दलों को खुलेआम धर्म के आधार पर नीचा दिखाया जा रहा है, बदनाम किया जा रहा है? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।